गया। और अब कुछ खबरें जिलों से। राजनांदगांव की सीमा से लगे महाराष्ट्र के गढ़चिरौली में पुलिस ने सर्च अभियान के दौरान बड़ी मात्रा में माओवादियों द्वारा छुपाकर रखी गई विस्फोटक सामग्री बरामद की है। माओवादियों ने सुरक्षा बलों को नुकसान पहुँचाने की नीयत से ये विस्फोटक भामरागढ़ मौजा नेलागुंडा क्षेत्र में लगा रखा था। पुलिस ने क्लेमार माइंस और दो कुकर बमों को मौके पर ही नष्ट कर दिया। बेमेतरा जिले में नवागढ़ विधानसभा क्षेत्र का ग्राम घटोली कई बरसों से जल संकट से जूझ रहा है। गाँव वालों को तीन से चार किलोमीटर दूर ग्राम आंदू और बालसमुंद से पीने का पानी लाना पड़ता है। जल जीवन मिशन योजना के अंतर्गत गाँव के हर घर में जल पहुँचाने का प्रयास किया गया है, लेकिन भूमिगत जल का स्तर कम होने के कारण किसी भी घर में पानी नहीं पहुँचता। गाँव में खारे पानी की भी समस्या है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत दिल्ली से निकली सीआरपीएफ की 75 महिला बाइकर्स कल शाम कोंडागांव पहुँची, जहाँ बड़ी संख्या में आम नागरिकों और जिला प्रशासन के अधिकारियों ने उनका स्वागत किया। गौरतलब है कि ये बाइकर्स महिलाएँ दिल्ली से जगदलपुर की यात्रा पर हैं। प्रदेश में कल चेटीचंड महोत्सव बहुत धूमधाम से मनाया गया। रायपुर राजनांदगांव में सिंधी समाज द्वारा भगवान झूलेलाल की भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। रायपुर के कार्यक्रम में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सिंधी पंचायत को सामाजिक कार्य के लिए नवा रायपुर अटल नगर में जमीन देने की घोषणा की।